खंडवा में एक महिला पति की मौत का सदमा नहीं झेल पाई और उसने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली है। महिला के पति की तीस दिन पहले बिजली गिरने से मौत हो गई थी। इसके बाद से वह तनाव में रहने लगी थी। तीसवें दिन महिला भी फंदे पर झूल गई। बताया जाता है कि महिला के दो बच्चे भी हैं। मामला खंडवा के पंधाना क्षेत्र का है। पंधाना के सांसद आदर्श ग्राम आरूद के श्री राम मंदिर चौक में केवल राम पटेल रहते थे। ग्यारह जून दो हज़ार बाईस को वह दो मजदूरों के साथ खेत पर अरबी की फसल खुदवा रहे थे। इसी दौरान बिजली गिरी और तीनों की मौके पर ही मौत हो गई थी। केवल राम की पत्नी उषाबाई उम्र छत्तीस वर्ष को पति की मौत का गहरा सदमा लगा। वह तनाव में रहने लगी। परिवार के सदस्यों से भी बातचीत करना बंद कर दिया और दिन भर गुमसुम सी रहने लगी थी। शनिवार रात घर में जब सब लोग सो रहे थे, इसी दौरान उषाबाई ने फांसी लगा ली। सुबह बच्चे उसे जगाने गए तब वह फंदे पर मिली। पंधाना पुलिस ने मौके पर पहुंचकर पंचनामा बनाया है। सबको पोस्टमार्टम के बाद परिवार वालों को सौंप दिया गया है। केवल राम और उसकी पत्नी उषाबाई संयुक्त परिवार में रहते थे। दंपति के दो बच्चे हैं। बेटी वैष्णवी चौदह साल की है, वहीं बेटा देवांश बारह साल का है। बच्चों को अब देवर जेठ संभालेंगे।